पुणे पोर्श कार हादसे में रोज चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। अब तक नाबालिग का पूरा परिवार जेल जा चुका है। हालिया अपडेट नाबालिग के कबूलनामे से जुड़ा है। दरअसल मामले में नाबालिग आरोपी का कबूलनामा सामने आया है। मामले के आरोपी ने हादसे के दौरान नशे में होने की बात कबूल कर ली है। इस हाई प्रोफाइल केस की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, रोजाना कोई ना कोई नया ट्विस्ट देखने में आ रहा है। एक से दो दिन पहले ही केस में नाबालिग की मां की गिरफ्तारी हुई। इसके साथ नाबालिग का पूरा परिवार जेल की हवा खा रहा है। इसी बीच नाबालिग से पूछताछ के दौरान उसने हादसे की रात शराब में नशे होने की बात कबूल कर ली है। आरोपी नाबालिग ने रविवार को पुलिस पूछताछ में कबूला कि कार हादसे की रात वो शराब के नशे में धुत था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नाबालिग ने कहा कि उसे हादसे के बारे में ज्यादा कुछ याद नहीं है। बता दें कि 18 से 19 मई की रात नाबालिग ने अपनी लग्जरी कार से बाइक सवार युवक युवती को टक्कर मारी, जिससे दोनों की मौत हो गई। घटना के बाद राह चलते लोगों ने आरोपी की जमकर पिटाई भी की थी। दरअसल मामले की जांच कर रही पुलिस टीम ने आरोपी की मां की मौजूदगी में 1 जून को बाल सुधार गृह में उससे पूछताछ की। इससे पहले जुवेनाइल बोर्ड ने 31 मई को पूछताछ की इजाजत दी थी। हादसे के बाद से नाबालिग से कोई पूछताछ नहीं की गई थी और न ही उसका कोई बयान दर्ज हुआ था। पुणे की एक अदालत ने 2 जून को नाबालिग के पिता Vishal agrawal और मां Shivani agarwal को 5 जून तक पुलिस हिरासत में भेज दिया। दोनों पर नाबालिग बेटे के ब्लड सैंपल से छेड़छाड़ का आरोप है। इतना ही नहीं, नाबालिग के दादा surendra agrawal भी जेल में हैं। पर ड्राइवर को धमकाने, उसे बंधक बनाने का आरोप लगा है। पुलिस ने कोर्ट में बताया कि Shivani agarwal ने अपने बेटे का ब्लड सैंपल बदलवाने के लिए अपना ब्लड सैंपल दिया और डॉक्टर्स को मोटी रकम दी। पुणे पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार का कहना है कि Shivani agarwal पिछले कुछ दिनों से घर से गायब थी। 1 जून की रात को उसे गिरफ्तार किया गया। उस पर बेटे के ब्लड सैंपल बदलवाने का आरोप है। पुलिस सूत्रों के हवाले से मीडिया रिपोर्ट्स में खबर तो ये भी है कि नाबालिग आरोपी के दोस्तों ने कहा है कि घटना वाली रात वो दोनों कार की पिछली सीट पर बैठे थे और आरोपी नाबालिग शराब पीकर तेज रफ्तार में गाड़ी चला रहा था। पुलिस अब इन दोनों दोस्तों को गवाह बनाने की योजना बना रही है। हालांकि इसे लेकर पुलिस की ओर से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है। घटना पुणे के कल्याणी नगर इलाके की है। 18 से 19 मई की रात 17 साल 8 महीने के एक नाबालिग ने IT sector में काम करने वाले युवक युवती को टक्कर मारी, जिससे दोनों बाइक सवार की मौत हो गई।
बताया जाता है कि हादसे के वक्त आरोपी 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कार दौड़ा रहा था, जिसके बाद नाबालिग को बाल सुधार गृह भेज दिया गया है और उसके माता-पिता समेत 12 लोगों की इस मामले में गिरफ्तारी हो चुकी है। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।